नमस्कार, मैं हूँ Filmi Banda और Filmi Banda में आज बॉलीवुड के बारे में बात की। ये बॉलीवुड आखिरकार कहाँ से आया, किसने दिया ये शब्द, कहाँ से आया ये वर्ड कि बॉलीवुड आज हर किसी के जहन में घूम रहा है। भारतीय उद्योगपति एक नाम हिंदुजा ब्रदर, इन्होंने 1954, 1955 से लेकर 1985 तक के बीच में 1200 हिंदी फिल्मों को दुनिया भर में चलाया, प्रदर्शित किया, घूम घूम कर उसका प्रचार किया और इस तरह से बॉलीवुड शब्द दुनिया में आया। और बॉलीवुड की बुनियाद एक तरह से हिंदी सिनेमा के उस स्वर्णिम इतिहास को दोबारा जिंदा करने की कोशिश की है। थोड़ा सा इसे समझ लेते हैं क्योंकि इसी नाम पर आधारित बॉलीवुड की बुनियाद एक किताब है जिसे लिखा है अजीत राय साहब ने। अब अजीत राय साहब कौन है वो आप गूगल करेंगे तो आपके सामने आ जाएंगे। हंसता मुस्कुराता एक चेहरा, जिन्होंने किताब में लिखा है कि जिसे हम हिंदी सिनेमा का स्वर्ण युग कहते हैं वह दुनिया भर में हिंदी फिल्मों की वैश्विक सांस्कृतिक यात्रा का भी स्वर्ण युग था। आज हिंदी फिल्में सारी दुनिया में बहुत अच्छा बिजनेस कर रही हैं, लेकिन इसकी बुनियाद 1955 में हिंदुजा बंधुओं ने ईरान में रखी थी। अब आप कहेंगे कि नहीं, आ, फिल्में तो 1913 में बननी शुरू हो गई थी। जी, वो एक अलग वाक्य है कि कब कैसे राजा हरिश्चंद्र, श्री राजा हरिश्चंद्र वाली फिल्म आई थी। अभी बात बॉलीवुड की। ईरान से शुरू हुआ यह सफ़र देखते देखते ही देखते सारी दुनिया में लोकप्रिय हो गया और शायद ही किसी को यकीन हो रहा हो कि करीब 50 साल पहले राज कपूर की फिल्म संगम जब फारसी में डब होकर ईरान में प्रदर्शित हुई तो 2-3 साल तक और मिस्र की राजधानी काहिरा में एक साल तक चली। महबूब खान की मदर इंडिया और रमेश सिप्पी की शोले भी ईरान में एक साल तक चली। भारतीय उद्योगपति हिंदुजा ब्रदर्स जो थे उन्होंने 55 से लेकर 85 तक के करीब 1200 हिंदी फिल्मों को दुनिया भर में प्रदर्शित किया और इस तरह बॉलीवुड शब्द मार्केट में आया, इंडस्ट्री में आया। बॉलीवुड की बुनियाद एक तरह से हिंदी सिनेमा के उस स्वर्णिम इतिहास को दोबारा जिंदा करने की कोशिश, जिससे आज लगभग भुला दिया गया है। यह किताब यानी कि बॉलीवुड की बुनियाद नाम की जो किताब है जिसे अजीत राय साहब ने लिखा है, यह किताब हमें करीब 1200 हिंदी फिल्मों की ऐतिहासिक यात्रा पर ले जाती है, सांस्कृतिक यात्रा पर ले जाती है, जो हिंदुजा बंधुओं के प्रयासों से सफल हुई थी। यह देखकर सुखद आश्चर्य होता है, सुकून सा मिलता है कि राज कपूर की फिल्म श्री 420 उन्नीस सौ चौवन पचपन से लेकर अमिताभ बच्चन की नसीब उन्नीस सौ चौरासी पिचासी तक 1200 फिल्मों की यात्रा ईरान से शुरू होकर ब्रिटेन, मिस्र, तुर्की, Lebanon, Jordan, Syria, Israel, Thailand, Greece होते हुए सारी दुनिया तक पहुँची। और इस यात्रा की अनेक अनसुनी कहानियाँ पाठकों और फ़िल्म प्रेमियों को बहुत पसंद आएँगी, क्योंकि इन्हें लिखा है अजीत राय साहब ने। अच्छा, ये जो मैंने पढ़ा है इसे लिखा है रेहान फजल साहब ने। अब रेहान फजल कौन? अगर आप बीबीसी देखते हैं तो आपको विवेचना याद होगा। और अभी पीछे उन्होंने एक नई सीरीज़ शुरू की थी फ़िल्मों के बारे में, वो भी याद होगा। तो रेहान फजल साहब, जिनका मैं बहुत बड़ा फ़ैन हूँ, उनकी अदायगी का, उनकी डायलॉग डिलीवरी का, तो उन्होंने ये सफ़ा जो है ये लिखा है बॉलीवुड की बुनियाद किताब में, जो कि अमेज़ोन पर अवेलेबल है। आप ख़रीद सकते हैं उसे और पढ़ सकते हैं उन 1200 फिल्मों के बारे में। अजीत राय साहब कौन है वो भी आपको पता चल जाएगा। हाँ, मैं अजीत राय साहब की एक फ़ोटो ज़रूर लगा देता हूँ। और अब बात करते हैं कि हाँ, राजा हरिश्चंद्र फिल्म जो थी वो 1913 में बनी भारतीय मूक फिल्म थी, ये भी हम सब लोग जानते हैं। अब इसके जो निर्माता निर्देशक थे वो दादा साहब फाल्के थे, जिसे दादा साहब फड़के भी कहा जाता है, और यह भारतीय सिनेमा की प्रथम पूर्ण लंबाई की फिल्म थी। फिल्म भारत की कथाओं में से, जो कि हमारे उस दौर में नाटक होते थे, ड्रामा होते थे, उसमें से एक ऐसा अध्याय उठाया गया सोशल और मीनिंगफुल, जो कि समाज को एक शिक्षा दे पाए या एक मैसेज दे पाए, उसमें से इन्होंने राजा हरिश्चंद्र नाम का ये नाटक उठाया था, जिस पे ऊपर ये फिल्म बनाई थी। हाँ, यह फिल्म गूँगी फिल्म थी, मूक फिल्म थी, साइलेंट मूवी थी। और इसके जो दृश्य थे उसके भीतर अंग्रेज़ी और हिंदी में जिस तरह से आजकल हम लोग सबटाइटल देखते हैं उस तरह से लिखकर कुछ समझाया गया था, ऐसा मैं यहाँ पढ़ पा रहा हूँ। क्योंकि फिल्मों में अभिनय करने वाले सभी कलाकार मराठी थे और इसीलिए इस फिल्म को मराठी फिल्मों की श्रेणी में रखा जाता है। अब थोड़ी सी डिटेल कि इसके निर्देशक कौन थे। दादा साहब फाल्के, निर्माता फाल्के बैनर तले दादा साहब फाल्के, पटकथा भी दादा साहब फाल्के की थी, कहानी थी रण छोड़ बाई उदयराम साहब की, आधारित थी अयोध्या के प्रसिद्ध सूर्यवंशी जाट राजा हरिश्चंद्र की कथाओं पर। और अभिनेता थे दत्तात्रेय दामोदर दबके, पीजी साने। और जो प्रदर्शित हुई थी जिस तिथि में, वो थी तीन मई 1913 और 40 मिनट की फिल्म थी और भारत में बनी थी, साइलेंट फिल्म थी। और ये था बॉलीवुड की बुनियाद। कहते हैं कि हाँ, अब तेरह से शुरू हुई, आज तेईस है, तो 110 साल हो जाते हैं। लेकिन बॉलीवुड को जब मार्केट में लाया गया वो 1944 टू 50 वाला दौर था, लेकिन हमारी हिंदी फ़िल्मों को बनते हुए वाकई में 110 साल हो चुके हैं। तो इस तरह की कुछ कमाल की चीज़ें जब भी मेरे हाथ लगती हैं तो ये Filmi Banda आपके सामने लेकर आ जाता है। और जानता हूँ फ़िल्मी बंदे का ये छोटा सा चैनल है, लेकिन मैं ये भी जानता हूँ कि इस चैनल को आप जब देखना शुरू करेंगे तो ये बहुत सारे लोगों तक पहुँचेगा। और नेक्स्ट वीडियो में कुछ नई जानकारी, और अगर नया तो वैसे दुनिया में कुछ भी नहीं है ना, कहीं ना कहीं कोई ना कोई ऐसी चीज़ आपको मिल जाएगी जो आपको खुद पता होगी, लेकिन कुछ जो हमारे देखने वाले व्यूवर्स हैं वो हमसे जुड़ेंगे तो उन्हें शायद ये चीज़ें नहीं लगेंगी। शुक्रिया।